तो गाइज आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं voter ID card से रिलेटेड एक प्रॉब्लम के बारे में। आप लोगों में से बहुत लोगों ने इस चीज़ को एक्सपीरियंस भी किया होगा कि जब कभी भी आप एक नए voter ID card के लिए अप्लाई करते हो या फिर एक voter ID card में किसी भी टाइप के कोई करेक्शन के लिए अप्लाई करते हो तो लास्ट में जब आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाता है तो एक्सेप्ट होने के बाद आपका जो इपिक है वो जनरेट हो जाता है। लेकिन जब आप अपने इपिक को यूज करके अपने वोटर डिटेल्स को download करने की कोशिश करते हो गाइस, तो आपको वहाँ पे नो रिकॉर्ड फाउंड करके दिखा देता है। तो आज की इस वीडियो में गाइस हम लोग इसी के ऊपर बात करने वाले हैं कि ये प्रॉब्लम क्यों होता है और इसका सॉल्यूशन क्या है। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लो और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करके ऑल पे सेट कर दो ताकि मेरे आने वाले हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहे। मैं चैनल पर इसी टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आता रहता हूँ गाइस। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये प्रॉब्लम प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ कि एक्चुअली इसमें होता क्या है। मैंने एक voter ID card में करेक्शन के लिए अप्लाई कर रखा था गाइस, तो उसमें भी सेम प्रॉब्लम हो रहा है, तो मैं उसका स्टेटस चेक करके ही आपको दिखा देता हूँ। तो चलिए उसका स्टेटस हम चेक करते हैं गाइस। वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन मैंने ओपन किया, मैं ये एप्लीकेशन से चेक कर रहा हूँ गाइस। आप ये सेम काम अपने पीसी के ऊपर भी कर सकते हो, आप मोबाइल से करो, कंप्यूटर से करो, कोई फर्क नहीं है दोनों में। तो चलिए मैं सबसे पहले आपको स्टेटस चेक करके दिखाता हूँ जो फॉर्म मैंने अप्लाई किया था उसका। तो यहाँ पे मैं पहले रेफरेंस आईडी डाल देता हूँ। मैंने रेफरेंस आईडी यहाँ पे डाल दिया और चलिए यहाँ पे मैं ट्रैक स्टेटस के ऊपर चेक करके इसका स्टेटस पहले मैं चेक करता हूँ। तो आप देख सकते हो गाइस कि इसका जो स्टेटस है वो आपको शो कर रहा है submitted, BLO appointed, field verified, accepted and EPIC generated. यहाँ पे आप देख सकते हो कि इपिक जो है वो जनरेट हो चुका है। Voter ID card में गाइस मेन पार्ट यही होता है, अगर आपने एक नए voter ID card के लिए अप्लाई कर रखा है और आपका फॉर्म एक्सेप्ट होने के बाद आपका इपिक जनरेट हो गया तो समझ लो कि आपका जो voter ID card है वो बन गया। अगर आप अपने किसी voter ID card में करेक्शन के लिए अप्लाई करते हो तो उसमें भी आपको स्टेटस बिल्कुल सेम ही दिखाएगा। पहले आपको यहाँ पे फॉर्म सबमिशन का दिखाएगा, उसके बाद BLO appointed, field verified, accepted. अगर आपका फॉर्म एक्सेप्ट होता है तो, और अगर रिजेक्ट होता है तो वहीं पे रिजेक्टेड दिखा देगा और बात वहीं से खत्म। और अगर एक्सेप्ट हो जाता है करेक्शन वाले केस में भी तो आगे चल के epic generated ही आपको भी शो करेगा गाइस। तो वहां पे भी आपका जो पहले से इपिक नंबर है वही इपिक नंबर शो करने वाला है, आपका इपिक नंबर चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने करेक्शन के लिए अप्लाई कर रखा था, मेरा इपिक यहाँ पे जनरेटेड शो कर रहा है, मतलब मेरा करेक्शन का जो काम था वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। अब मैं चाहता हूं कि मैं अपने जो अपडेटेड मेरा जो voter ID card है उसको download कर लूं, अपने नए अपडेटेड voter ID details को मैं download करके चेक करूं कि जो भी मैंने करेक्शन किया है वो सक्सेसफुल हुआ है या नहीं। हालांकि हो जाता है, यहाँ पे आने के बाद मतलब क्या है कि हो गया है, लेकिन फिर भी हम उसको download करना चाहते हैं। तो मैं इसी इपिक नंबर का यूज करके अपने voter ID details को download करने की कोशिश करता हूँ गाइस। तो चलिए मैं यहाँ से पहले बैक आ जाता हूँ। यहाँ पे क्लिक करेंगे सर्च वाले ऑप्शन पे, आएंगे सर्च बाय इपिक नंबर वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे मैं अपना इपिक नंबर डालूंगा और इपिक नंबर डालने के बाद मैं यहाँ पे अपना voter ID detail search करने वाला हूँ। तो चलिए इपिक नंबर डालते हैं। मैंने यहाँ पे इपिक नंबर डाल दिया गाइस। अब मैं यहाँ पे सर्च के ऊपर क्लिक करने वाला हूँ।
तो आप देख सकते हो गाइस, जैसे ही मैंने सर्च के ऊपर क्लिक करा, यहाँ पे नो रिजल्ट फाउंड करके मुझे दिखा दिया। मैं जब कभी भी ये ट्राई करता हूँ तो मुझे नो रिजल्ट्स फाउंड करके ही दिखाता है। तो यही मेन प्रॉब्लम है जो अधिकतर लोगों के साथ होता है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में बात करने वाले हैं गाइस कि ये प्रॉब्लम क्यों होता है और इसका सॉल्यूशन क्या है। तो गाइस, सबसे पहले हम लोग इसके बारे में बात करते हैं कि ये प्रॉब्लम होता क्यों है। तो जब कभी भी आप एक नए voter ID card के लिए अप्लाई करते हो या फिर voter ID card में किसी टाइप के कोई करेक्शन के लिए अप्लाई करते हो, तो मान लेते हैं जैसे कि आपने एक नए voter ID card के लिए अप्लाई किया, तो आपका जो डाटा है, आपके बारे में जो विवरण है, वो ECIS के वेबसाइट पे अपडेट करना होता है। और अगर आप एक करेक्शन के लिए अप्लाई कर रहे हो तो करेक्शन में भी क्या होता है गाइस कि आपका जो पुराना डाटा है वो हटा के आपने जो करेक्शन करवाने के बाद नया डाटा दिया है वो ECIS के वेबसाइट पे डालना होता है। तो करेक्शन होने के बाद, करेक्शन का काम क्या है गाइस, जब आप किसी भी voter ID card के लिए अप्लाई करते हो या करेक्शन के लिए अप्लाई करते हो तो वहां पे एंट्री किया जाता है। एंट्री करने के बाद उसको जो है वो करेक्शन कंप्लीट कर दिया जाता है या फिर नया voter ID card क्रिएट करके epic generated कर दिया जाता है। लेकिन आपका डेटाबेस भी तो कहीं स्टोर होना चाहिए, ECIS के पास, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास आपका डेटा भी तो स्टोर होना चाहिए। तो वो डेटा अपडेट होने में टाइम लग जाता है गाइस, इसी वजह से आपको यहाँ पे वेबसाइट के ऊपर नो रिकॉर्ड फाउंड करके शो करता है। तो ये कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। अब बात आता है कि इसका सोल्यूशन क्या है। तो इसका सोल्यूशन सिंपल सा है गाइस कि आप यहाँ पे कुछ भी नहीं कर सकते हो, सिंपली आपको वेट करना होता है। और ये वेट कब तक करना होगा, तो कम से कम आपको 15 से 25 दिन तक का वेट करना पड़ सकता है। अगर आपने नए voter ID card के लिए अप्लाई किया या फिर voter ID card में किसी टाइप के कोई करेक्शन के लिए अप्लाई कर रखा है और आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो चुका है, epic generated हो चुका है, तो सिंपली आपको 15 से 25 दिन तक का वेट करना है। मैक्सिमम 25 दिन के अंदर अंदर ये जो डाटा है वो अपडेट हो जाता है। उसके बाद आपका डिटेल्स वेबसाइट के ऊपर शो करने लगेगा, आप अपने वोटर डिटेल को download कर पाएंगे। लेकिन ये जो टाइम पीरियड है गाइस, ये 15 से 25 दिन का जो टाइम पीरियड है वो आपके एपिक नंबर जनरेट होने के बाद का मैं बता रहा हूं। जब से आपने अपने फॉर्म को अप्लाई कर रखा है तब से नहीं, आपके फॉर्म को अप्लाई करने के बाद epic generated होने तक लगभग लगभग एक महीने तक का वक्त लग ही जाता है। ये वेबसाइट पे जो भी बोला जाए, मैं इसके ऊपर आपको नहीं बोलूंगा, मैंने प्रैक्टिकली जो फील किया, मैंने प्रैक्टिकली जो एक्सपीरियंस किया है उसके आधार पर मैं आपको बताऊंगा कि लगभग एक महीने का समय आपको लगने वाला है। और epic generated होने के बाद भी कम से कम आपको 15 से 25 दिन तक का वेट करना पड़ेगा वेबसाइट पर डाटा अपडेट होने के लिए। तो इसमें परेशानी की कोई बात नहीं और टेंशन की कोई बात भी नहीं है गाइस। इसमें आप ये मत सोचना कि आपने करेक्शन के लिए अप्लाई कर रखा था और आपका डाटा शो नहीं कर रहा, ना पुराना वाला ना नया वाला, तो आपने शायद कुछ खराब तो नहीं कर दिया अपने voter ID card को। इस टाइप की कोई बात नहीं होती है, ये समय लगता ही है, नॉर्मल चीज़ है। अगर आपने नए voter ID card के लिए अप्लाई कर रखा और उसका एपिक भी जनरेट हो चुका है तो समझ लो कि आपका voter ID card भी बन चुका है। वेबसाइट पर डाटा अपडेट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, जो कि टाइम आपको लगने वाला है पंद्रह से पच्चीस दिन तक का। पंद्रह से पच्चीस दिन के बाद आपका जो डाटा है वो हंड्रेड परसेंट अपडेट हो जाएगा। उसके बाद आपका जो voter ID card है वो बाई पोस्ट आपके घर पे भी आ जाएगा गाइस। उम्मीद करता हूँ गाइस आपको जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना गाइस। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ फिर से अगली वीडियो में।